तो nothing phone 1 के कवर्स वाले video में यहाँ पे जो है काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि यहाँ पे आपने पीछे का इसका जो Glyph Light है उसको कंटिन्यूअसली ऑन कैसे रखा। तो यहाँ पे जो है उसको मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप यहाँ पे जो है ऑन रख सकते हैं कंटिन्यूअसली अपने nothing phone 1 के ग्लिफ लाइट्स को। लेकिन अगर आपने वो कवर वाले video नहीं देखा है तो यहाँ पे यूट्यूब के अंदर nothing phone 1 के जितने भी कवर्स आते हैं सबका मैंने video बनाया हुआ है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर यहीं कहीं आई बटन में पॉपअप हो रहा होगा, जा करके आप देख सकते हैं। तो सबसे पहला ट्रिक बता देता हूँ जहाँ पे आप यहाँ पे ग्लिफ लाइट्स को ऑन रख सकते हैं। सबसे पहला ट्रिक तो यही है कि यहाँ पे जो है ये पीछे के ग्लिफ लाइट्स को ऑन करने के लिए आपको यहाँ पे सिंपली जाना है Camera के अंदर और यहाँ पे आपको जाना है बैक Camera में और यहाँ पे फ्लैश लाइट की जगह पे Glyph Light आपको देखने को मिल जाएगा। ये तो इस तरीके से आप यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जैसे ही मैं पावर बटन को दबाऊंगा तो ये देख सकते हैं यहाँ पे जो है स्क्रीन ऑफ हुआ और साथ में यहाँ पे ग्लिफ लाइट्स भी ऑफ हो गए। तो यहाँ पे कंटिन्यूअसली ग्लिफ लाइट्स को ऑन रखने का जो सही तरीका है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे जाना है प्ले स्टोर के अंदर। प्ले स्टोर के अंदर जाने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर लिखना है एक्टिविटी लॉन्चर। एक्टिविटी लॉन्चर ये आपको देखने को मिल जाता है कुछ इस प्रकार का ऐप, इसको आपको यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। तो ये हो जाता है इंस्टॉल। अब यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का आपको लोडिंग स्क्रीन देखने को मिलेगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे लोड हो चुका है। अब यहाँ पे आपको जो है पूरे ऐप्स का लिस्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सिंपली ऊपर सर्च वाले ऑप्शन में जाके आपको एल ई डी लिख देना है और यहाँ पे आपको बैक कर लेना है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एलईडी लाइट टेस्ट। इसके बाद आपको यहाँ पे इसे टैप कर लेना है। मेन एक्टिविटी करके यहाँ पे जो है एक मेन्यू खुल जाएगा नीचे, उसको आपको यहाँ पे टैप कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं चाइनीज़ में कुछ लिखे हुए स्लाइडर्स देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहला जो स्लाइडर है वो यहाँ पे है ब्राइटनेस का। तो यहाँ पे ब्राइटनेस को हम फुल कर देते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक एक स्लाइडर को आपको यहाँ पे ऊपर फुल कर देना है। ये देखिए जैसे जैसे आप यहाँ पे एक एक स्लाइडर ऊपर नीचे करोगे तो यहाँ पे जो है देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपका Glyph Light जो है चालू हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको जितना इंटेंसिटी चाहिए उतने इंटेंसिटी रख सकते हैं। जैसे कि ये देख सकते हैं ये वाला यहाँ पे मैंने जो है इंटेंसिटी कम कर दिया है, तो उस प्रकार से आप यहाँ पे रख सकते हैं। जैसे कि ये मिडिल वाले को अगर मैं इंटेंसिटी कम करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो है इंटेंसिटी कम हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आप जो है ब्राइटनेस भी कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे ऊपर वाला जो स्लाइडर है उसको अगर आप फिफ्टी परसेंट पे लेकर के दिखाऊँ तो ये देखिए यहाँ पे ब्राइटनेस कम हो गया। यहाँ पे Camera में उतना पता नहीं चल रहा होगा, लेकिन यहाँ पे ब्राइटनेस कम हो जाता है पहले वाले स्लाइडर को। यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्राइटनेस कम हो गया, मैंने ट्वेंटी थर्टी परसेंट पे रख दिया है। ये देखिए थर्टी फाइव परसेंट पे कुछ इस प्रकार का दिखता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे ब्राइटनेस वगैरह भी आप कंट्रोल कर पाओगे और एक एक एलईडी लाइट को आप यहाँ पे कंट्रोल पर कर पाओगे। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ये Camera वाला लाइट बंद कर दिया, वैसे ही मैं यहाँ पे जो है कोई भी लाइट को यहाँ पे कंट्रोल कर सकता हूँ। ये देखिए यहाँ पे बड़े वाले लाइट को भी मैं यहाँ पे कंट्रोल कर सकता हूँ। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे। तो ओवरऑल जो है आप यहाँ पे एक एक एलईडी लाइट को जो पीछे आपके फ़ोन के दिया गया nothing phone 1 के, सबको आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं इस वाले ट्रिक से। अगर आपको ये ट्रिक अच्छा लगा है तो नीचे लाइक बटन दबाइए और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।